इस वीडियो में हम विबिन प्रकार के परमाणूओं यानि की एटम्स और उन्हें बनाने वाले fundamental particles के बारे में जानेंगे एटम्स वे छोटे छोटे अंश हैं जो हमारे आसपास की दुनिया में सभी चीजों को बनाते हैं वो हवा जिसमें हम सांस लेते हैं जो खाना हम खाते हैं जिन घरों में रहते हैं और ये स्क्रीन जो आपके सामने हैं सब कुछ एटम्स से बना है हला कि हमारे आसपास की चीज़ें अपना रूप बदल सकती हैं उन्हें पिगलाया जलाया या तोड़ा जा सकता है लेकिन इनके एटम्स नहीं बदलते ये छोटे लेगो ब्लॉक्स की तरह होते हैं जब आप कोई मॉडल बदलते हैं तो एक लेगो हाउस लेगो कार में बदल सकता है लेकिन बेसिक ब्लॉक्स या एटम्स वही रहते हैं हमें अभी तक लगभग 114 विबिन्न प्रकार के एटम्स के बारे में पता है सबसे हलका है हाइड्रोजन और उससे कई गुना बड़ा है यूरेनियम ऐसे मैटिरियल्स जो किवल एक ही प्रकार के एटम्स से बने हों उन्हें elements कहा जाता है और वो materials जो अलग अलग तरह के एटम्स से मिल कर बने होते हैं उन्हें yogic या compound कहा जाता है हर element को उसके symbol से represent किया जाता है जैसे कि sodium का symbol है Na, oxygen का symbol है O, argon का symbol है Er और जैसा कि आप समझी गए होंगे, hydrogen का symbol होगा H ज्यादतर elements के symbol उनके English नाम के पहले letter के साथ शुरू होते हैं लेकिन कुछ exceptions भी होते हैं जिनके नाम किसी और भाशा से लिए जाते हैं जैसे कि lead का symbol PB ऐसा इसलिए है क्यूंकि Latin भाशा में lead को plumbum के रूप में जाना जाता है अगर periodic table पर नजर डालें तो आप देखेंगे कि element के symbol का दूसरा letter हमेशा lowercase होता है periodic table का निर्मान एक रूसी वेज्ञानिक और आविशकारक Dimitri Mandeliev दुआरा किया गया था सन 1879 में उन्होंने सभी elements को उनके atomic mass के बढ़ते क्रम में जमाया और उन्हें अलग-अलग रोज में बाढ़ दिया जिससे की समान properties वाल elements को एक ही group में रखा जा सके ऐसा करने से Mandeliev उन elements की properties को predict करने में सक्षम हो सके जो तब तक खोजे नहीं गए थे वैसे अगर हम सिर्फ atoms के बढ़ते size को ध्यान में रखें तो periodic table को कभी खत्म ही नहीं होना चाहिए लेकिन बहुत भारी atoms स्थिर नहीं होते और आसानी से टूट जाते हैं बिस्मत को आखरी स्थिर atom माना जाता है इसका कारण ये है कि atoms छोटे particles से बने होते हैं ये कौनसे particles हैं? वीडियो को यहीं रोकें और सोचें atoms, protons, neutrons और electrons से बने होते हैं protons और neutrons atom के center में एक छोटे से nucleus में रहते हैं जिसके चारों और सभी electrons चक कर काटते हैं एक electron का mass एक neutron या proton के mass के लगभग 1000 में हिस्से के बराबर होता है तो इसका मतलब हुआ कि एक atom का लगभग सारा mass उसके center में केंद्रित होता है क्योंकि protons और neutrons का mass electron के mass की तुलना में बहुत बड़ा होता है हम यह मान लेते हैं कि electron का mass मूलतह 0 है elements को पहचाना जाता है उनके nucleus में पाए जाने वाले protons के आधार पर protons की संख्या कभी नहीं बदलती इसका कारण यह है कि protons और electrons charged particles होते हैं protons के उपर positive charge होता है plus one और electrons के उपर negative charge होता है minus one क्योंकि electrons atoms के nucleus के चारों और स्वतंतर रूप से घूमते हैं उनका किसी भी दूसरे atom के साथ आधान प्रदान किया जा सकता है जिससे हमें उस element की chemistry के बारे में पता चलता है एक charged atom को iron कहा जाता है neutrons charged नहीं होते इससे वाकई में कोई फर्क नहीं पढ़ता है कि किसी atom के nucleus में कितने neutrons हैं ये उसकी chemistry पर कोई प्रभाव नहीं डालते लेकिन वो nucleus को एक साथ बांधने में मदद करते हैं जिसमें अन्यथा के वल positive charge वाले protons होते हैं जो एक दूसरे को repel करते हैं एक ही element के कुछ atoms की nucleus में उसी element के कुछ होर atoms की तुलना में अधिक या कम neutrons हो सकते हैं इन्हें isotopes के रूप में जाना जाता है इनके masses तो अलग-अलग होते हैं लेकिन इनकी physical properties बिलकुल समान होती हैं और ये एक ही तरह के reactions शो करते हैं तो अब तक आप समझ गए होंगे कि atoms, protons, neutrons और electron से बने होते हैं याद रखें, electrons का mass लग-भग ना के बराबर है protons और electrons charged होते हैं लेकिन neutrons रखेंगे